हेलो दोस्तों यूटीब चैनल इन्वेस्मेंज में आपका स्वागत है आज हम आपके सामने एक और कंपनी का एनलेसिस लेकर सामने आये हैं उस कंपनी का नाम है डेल्टा कॉप लिमिटेड इस वीडियो में हम कंपनी के बिजनस मॉडल, रेविन्यू जेनरेशन, फ्यूचर और प्रो एन कॉंस अफ इस बिजनस पर बात करेंगे और इन लास्ट हम आपको इन्वेस्मेंज ओपिनियन बताएंगे ऑफ दिस स्टॉर कि हमें ये स्टॉर कैसा लगता है सो इस वीडियो तक वीडियो को लास्ट जरू देखिएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा दिन प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो आवर यूट्यूब चैनल और प्लीज फिल्प उस तो ग्रो तो लेट्स गेट स्टार्टेड देल्टा कॉप मिलनी गेमिंग और लग्जरी होटल बिजनस में है गेमिंग में भी इनका स्पेशल फोकस कैसीनो और ऑ के हाँ कैसीनो खेलने जाते हैं और ये वन ओ दे विगेस रेवन्यू कंट्रिब्यूटर है सगेंट सिग्मेंट की बात करें तो इनके पास फाइव सार होटल डेल्टा सूट्स है इन गोगा और साथ ही साथ वहाँ पे कैसीनो भी चलता है जो ये खुद ऑपरेट करते हैं दें थर्ड सिखिम में होटल डेंजोंग रेजनसी के साथ इनका टाइप है और वहाँ ये कैसीनो ऑपरेट करते हैं ये होटल ये खुद ओन नहीं करते बस ये कैसीनो ऑपरेट करने का लाइसेंस है ये बहुत ही अच्छी बात है क्यों मैं आपको ये बाद में समझाओंग और सेम केस नेपाल में भी है यहां पे कमपणी का टाइप है अपरेट कैसीनो इन 5 स्टार होटल मैरियेट इन काटमांडू दोस्तों फिप सेग्मेंट की बात करें तो इनके पास फाइव स्टार रिजॉट है इन दमन बिसिकली कमपनी को यहाँ पे कैसीनो बिजनस में इंटरेस्ट था और अभी तक उसका परमिशन इन्हें नहीं मिला है और यह पिछले चार साल से श्ट्रगल कर रहे हैं शट्थे सिग्मेंट की बात करें तो कमपनी के पास ओनलाइन प्लाटफॉर्म अडट 52 है जहां लोग पोकर और रमी जैसे कार्ड गेम खेलते हैं और यह लीडिंग वेबसाइट है फोर पोकर इन इंडिया कमपनी के पास अराउंड 20% स्टेक है इन हाला प्ले हाला प्ले जस्ट लाइक ड्रीम 11 एक फैंटेसी स्पोर्स वेबसाइट है सेग्मेंट बाइस रेवन्यू की बात करें तो 2015 में कमपनी ने अपने रियल इस्टेट बिजनस से एक्जिट ले लिया था और अपना फोकस गेमिंग बिजनस पर लगा दिया और जैसे कि आप देख सकते हैं कि more than 80% revenue गेमिंग बिजनस से आता है और यह बिजनस ज्यादा capital intensive नहीं है उनलाइक होटल बिजनस तो बात करें तो कैसीनो बिजनस के मार्जिन बहुत हेल्दी और स्टेवल है अनलाइन गेमिंग का मार्जिन पहले अच्छा था रिसेंट थ्वर डिप हुआ है बट उसका रिजन यह है कि कंपनी ने अपने मार्केटिंग में बहुत ज्यादा खर्श किया है और कंपनी के मैनेजमेंट की माने तो in coming future वो अपना मार्जिन 20% के around stable रखेंगे that's a good thing hotel business की बात करें तो यह loss making business है और यहां margin भी आप देख सकते हैं कि negative है management को भी यह business बहुत जादा पसंद नहीं है पर management का कहना है कि यह complimentary है to their casino business इसलिए यह business पे operate कर रहे है बट recently company आपने casino खोलने के लिए खुद का hotel नहीं बना रही है बट पहले से established hotel के साथ tie up कर रही है जैसे कि आपने पहले देखा in case of sikki man Nepal that's a very good thing दोस्तो अब हम इंडिया की gaming industries पर नज़र डालेंगे इससे हमको इस company का business model सब्रेंदे में काफी असानी होगा इंडिया में gaming industry is estimated around 60 billion dollar that's a huge number इंडिया में legal horse racing से illegal cricket betting बहुत common बात है और in total 12 states allow कर रहा है lottery को जिसका revenue estimated किया जाता है around 12 to 14 billion dollar and six states allow करता है horse racing को जिसका revenue estimate किया जा रहा है around 250 to 400 million dollar तक only two states goa और shikkim and one union territory allow casino gambling estimated revenue है around 200 million dollar का and 95% share unorganized sector के पास है अगर in future unorganized में shift आता है then delta can be main beneficiary financial year 2016 and financial year 2019 के बीच में company का revenue डो टाइम बढ़ा है बहुत research की माने तो goa में casino revenue 1 billion cross करेगा in future जो कि पूरे इंडिया का revenue का 5 टांस जादा है and as delta का goa में बहुत strong presence है so हमें future growth भी अच्छा दिख रहा है for this company company virtually debt free है और साथ ही साथ अच्छा cash generate कर रहा है इसका business currently delta के पास 500 crore cash है in and and 400 crore का asset है जो की company के future growth में बहुत अच्छा role play कर सकता है और जैसे अभी current situation Chinese wireless के कारण बहुत बुरा हो रखा है so company is difficult time में भी बहुत easily overcome कर जाएगी company ने recently 30% stake asset group backed Jalese cruise ship में भी लिया है and because of that delta has access to run casino in all cruise ship operated by Jalese यह company के revenue का नया dimension खुलता है and that's a very positive thing Goa government past के कुछ साल से plan कर रहे है to ship offshore casino to land और delta is completely prepared for this उन्होंने इसके लिए land भी purchase कर रखा है अगर offshore casino land पर shipped होगा तो इससे company को double फायदा है एक तो company का operation cost decrease हो जाएगा and second company can easily expansion कर सकती है और अपने revenue को boost कर सकती है इस company में इंडिया के दो biggest investor आरके हमानी जो की Demart के owner भी है और राकेश जुनजुनवाला का investment है और यह अच्छी बात होती है कोई भी company के लिए दोस्तो अड़ा 52 की बात करें तो यह इंडिया का number one poker website है और इसका revenue 2016 में 54 करोर से increase करके 2019 में 170 करोर हो गया और in future also यह number अच्छे से grow कर सकता है और company के total revenue में अच्छे से contribute करेगा दोस्तो अब हम company के financial पर नर डालेंगे company का current market cap close to 2500 करोर है stock currently 13 के P.E. पर trade हो रहा है जो कि historically 40 के P.E. पर trade होता था तो यह stock हमें अभी सस्ता मिल रहा है 52 भी high and low की बात करें तो यह 225 रूपीज और 54 रूपीज रिस्पेक्टिवली है stock price की movement की बात करें तो 2018 में यह price close to 400 था अब से यह stock downtrend में है और initial lockdown के time stock ने 52 रूपीज का low बनाया था and currently stock 90 और 100 के range में trade कर रहा है दोस्तो अगर total revenue की बात करें तो यह 2016 में 240 करोर से increase होकर 2019 में 580 करोर पे आ गया then in financial year 2019-2020 बहुत अच्छा नहीं रहा company के लिए क्योंकि last का जो दो मन था feb and march वो month बहुत badly impacted हुआ due to chinese virus but in future अगर situation normal हुआ then we can see same growth because of all new investment delta has done margin की बात करें तो यह same pattern follow किया है as a revenue and reason भी उसका same ही है return on capital employed and return on equity की बात करें तो यह number less than 15 रहा है throughout the year और यह बहुत अच्छा number नहीं है but reason behind this is loss making hotel business and currently company ने जो asset light model में investment किया है so we can expect this number to grow in future share holding pattern की बात करें तो पर्मोटर के पास close to 33% का stake है foreign investor के पास 16% and domestic investor के पास 8% का stake है but negative thing यह है कि पर्मोटर का 11.2% stake गिर भी है और यह stake plays है even when company के पास 500 करोट का cash है that's really not an increasing sign जोस्तो कैसी जो की basically gambling है यह company का main product है और यह sin product के category में आता है like cigarette and alcohol and that act as a big disadvantage for this company in past because of this reason company को बहुत problem हो चुका है और in coming future भी हो सकता है यह risk तो हमेशा ही रहेगा इस business के साथ company के management की बात करें तो personally investment is not big fan of that company ने अपने share plays के और रख रखे है इसका कोई clear answer नहीं दिया है और in past एक दू ऐसे decision है जो कि हमें बहुत पसंद नहीं आया Chinese virus में कारण भी company का revenue बहुत बुईता से impact हो रहा है और हमें यह नहीं पता कि यह situation normal कब होगा और company अपना normal operation कब start कर पाएगी और because of this unpredictability company का stock price बीचे आ गया final opinion की बात करें दोस्तो तो as company sin product में है and because of that risk तो हमें सा रहेगा but investments personally like this high cash generating business model और future growth भी हमें हां काफी दीख रहा है and company के first first mover advantage भी है so investments will invest in this stock but not in huge quantity as there is always risk max to max 5-7% of the portfolio so our final rating for this stock is 3 star good but little risky हम इस stock को 4 star rate कर सकते है but because of the risky business हम इसको 3 star rate कर रहा है return जो हम expect कर सकते हैं इस stock से वो close to 200% है from this current price in 1-2 year after situation become normal because of this Chinese virus thanks दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा then please like, share and subscribe to our YouTube channel and help us to grow till then goodbye